नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक एक मार्च को होगी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक एक मार्च को होगी। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने इस बाबत जानकारी दी है। बता दें, इससे पहले 27 फरवरी को Jharkhand कैबिनेट की बैठक निर्धारित की गई थी, लेकिन फिर इसे स्थगित कर दिया गया था। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग ने सूचित किया है कि कैबिनेट की बैठक एक मार्च को होगी, शाम पाँच बजे या विधानसभा की बैठक के तुरंत बाद, जो भी बाद में हो। प्रोजेक्ट भवन स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में बैठक आयोजित की जाएगी। इसमें हेमंत सोरेन सरकार नियोजन नीति ला सकती है। Jharkhand कैबिनेट की 27 फरवरी को होने वाली बैठक स्थगित कर दी गई थी। Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा ये जानकारी दी गई थी। इससे पहले 27 फरवरी को कैबिनेट की बैठक शाम चार बजे निर्धारित की गई थी। इसके बाद Jharkhand मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा इसे स्थगित किए जाने की जानकारी दी गई। बता दें, इससे पहले Jharkhand कैबिनेट की हुई बैठक में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक हुई थी। इसमें कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए थे। बिहार में साइक्लोनिक सर्कुलेशन और सागर में पश्चिमी विक्षोभ का असर Jharkhand में भी देखा जाएगा। इसके असर से Jharkhand की राजधानी Ranchi का तापमान धीरे धीरे बढ़ जाएगा। Ranchi का उच्चतम तापमान 28 फरवरी को 33 डिग्री सेंटीग्रेड और 2 मार्च को 34 तक पहुँच जाने का अनुमान है। वहीं न्यूनतम तापमान 16 डिग्री पहुँच सकता है। मौसम केंद्र Ranchi ने सोमवार को यह जानकारी दी है। मौसम केंद्र Ranchi के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले तीन दिन में धीरे धीरे तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि होगी। हालाँकि अगले दो दिन तक न्यूनतम एवं अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने बताया है कि 28 फरवरी से 3 मार्च तक मौसम साफ एवं शुष्क रहेगा। Jharkhand राज्य के लिए किसी प्रकार की मौसम की चेतावनी जारी नहीं की गई है। विधानसभा में राज्यपाल ने गिनाई सरकार की उपलब्धियाँ। Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र की शुरुआत राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के अभिभाषण से हुई। अभिभाषण के दौरान राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि कोरोना महामारी में प्रति व्यक्ति आय इकहत्तर हज़ार इकहत्तर थी, जो इक्कीस बाईस में अठहत्तर हज़ार छः सौ साठ हो गए। सरकार ने किसानों के लिए सत्रह सौ सत्ताईस करोड़ का ऋण माफ किया। मुख्यमंत्री सूखा राहत योजना के तहत प्रति परिवार पैंतीस सौ रुपये की दर से तेरह लाख से अधिक किसानों को चार सौ इकसठ करोड़ रुपए की राशि हस्तांतरित किए गए। वहीं किसान क्रेडिट कार्ड के तहत छः लाख तीस हजार से अधिक किसानों के बीच लगभग तैंतीस सौ करोड़ रुपए ऋण वितरित किए गए।
उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना के तहत वर्तमान वित्तीय वर्ष में 40 करोड़ का अनुदान स्वीकृति हुआ है। उनचालीस हज़ार से अधिक लाभुकों को लाभान्वित करने के स्वीकृति दी गई। वहीं 22 जिलों में मिल्क कूलिंग पॉइंट संबंध उनतीस सौ चौंतीस गाँव के तीस हज़ार से अधिक दूध उत्पादकों से एक पॉइंट पाँच तीन लाख लीटर दूध प्रतिदिन का संग्रह हो रहा है। आजीविका सशक्तिकरण हुनर अभियान के तहत 26 लाख परिवारों को जोड़ा गया है। Ranchi में 11 अप्रैल को Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ का ऐलान। भारतीय जनता पार्टी ने Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार को उखाड़ फेंकने का आह्वान किया है। Jharkhand प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष सह राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि भाजपा 11 अप्रैल को Ranchi में Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ के आह्वान के साथ विशाल प्रदर्शन करेगी। उन्होंने यह ऐलान प्रदेश पदाधिकारियों, जिला अध्यक्षों एवं जिला प्रभारियों और पार्टी विधायकों की बैठक में किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं को बूथ सशक्तिकरण, राष्ट्रपति के अभिभाषण कार्यक्रम सहित विभिन्न संगठनिक कार्यक्रमों पर विस्तार चर्चा हुई। पदाधिकारियों को अहम टास्क दिए गए हैं। बैठक में पार्टी के संगठनिक कार्यक्रमों के साथ राज्य सरकार के खिलाफ राज्य स्तरीय विशाल प्रदर्शन की घोषणा की गई। दीपक प्रकाश ने कहा है कि भाजपा कार्यकर्ताओं को अब चुनाव की तैयारी में जुट जाना चाहिए। Jharkhand के लाखों किसानों को पीएम मोदी ने भेजे दो हजार रुपये। Jharkhand के लाखों किसानों का इंतजार खत्म हुआ है। बता दें, सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके बैंक अकाउंट में पीएम किसान योजना की तेरहवीं किस्त के दो हजार रुपये ट्रांसफर कर दिए हैं। बता दें, Jharkhand में सत्रह लाख तैंतीस हजार किसान ऐसे हैं जिन्हें इस दो हजार रुपये का इंतजार था। पिछली बार इनके खाते में पैसे आए थे। इस बार कितने किसानों के बैंक में पीएम मोदी ने डीबीटी के जरिए पीएम किसान की तेरहवीं किस्त ट्रांसफर की है, उसकी सटीक जानकारी अभी Jharkhand के कृषि विभाग के अधिकारियों के पास भी नहीं है। अधिकारियों का कहना है कि Jharkhand में कुल अट्ठाईस लाख तिरपन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस किसानों ने पीएम किसान के लाभुक के रूप में अपना पंजीकरण करवा रखा है, लेकिन इन सभी किसानों के अकाउंट में पैसे ट्रांसफर नहीं होते। पिछली बार अगस्त नवंबर के दौरान सत्रह लाख बत्तीस हज़ार आठ सौ तिरसठ किसानों के खाते में ही पैसे आए थे। Jharkhand में तेरह हजार डॉक्टर एक मार्च को करेंगे कार्य बहिष्कार। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और Jharkhand state health services association के बैनर तले राज्य भर के तेरह हजार डॉक्टर एक मार्च को कार्य का बहिष्कार करेंगे। डॉक्टर अस्पताल आएँगे लेकिन मरीजों को परामर्श नहीं देंगे। हालाँकि इमरजेंसी सेवाएँ बहाल रहेंगी, जैसे में आपातकालीन परामर्श, प्रसव और पोस्टमार्टम। यह फैसला रविवार को आईएमए और झांसा पदाधिकारियों की बैठक के बाद लिया गया। बता दें, करमटोली चौक स्थित आईएमए भवन में स्टेट आईएमए के सचिव डॉक्टर प्रदीप सिंह ने कहा है कि राज्य में डॉक्टर सुरक्षित नहीं हैं।
रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव सड़सठ पॉइंट नौ छः प्रतिशत वोटिंग, दो मार्च को काउंटिंग। रामगढ़ विधानसभा उपचुनाव को लेकर सोमवार को मतदान शांतिपूर्ण संपन्न हुआ। सड़सठ पॉइंट नौ छः फीसदी वोटिंग हुई। बता दें, सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक वोटरों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। वहीं दो मार्च को काउंटिंग की जाएगी। मतदाताओं ने अठारह उम्मीदवारों के भाग्य को ईवीएम में कैद कर दिया। मतदान के दौरान महिलाओं का उत्साह देखते ही बन रहा था। निर्वाचन आयोग द्वारा स्वतंत्र एवं निष्पक्ष मतदान संपन्न कराने को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। वहीं कड़ी सुरक्षा में वोटिंग संपन्न हुई। मतदान के दौरान किसी भी अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। अपनी सरकार में सहमी दिखी विधायक अंबा प्रसाद। बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद के प्रतिनिधि को अपराधियों द्वारा गोलियों से भूने जाने के बाद पुलिस प्रशासन पर एक बार फिर सवाल उठने लगे हैं। अपनी ही सरकार की आलोचना कर रही कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि जिस तरह से मेरे विधायक प्रतिनिधि पर अटैक किया गया है, उससे यही लगता है कि मेरे ऊपर टारगेट था। उन्होंने कहा है कि सब कोई जानता है कि अपराधी कौन है, मगर इतने बड़े वो हैं कि पुलिस हिम्मत नहीं जुटा रही है। यदि इसमें पुलिस फेल हो जाती है तो यही लगेगा कि पुलिस अपराधियों से मिली हुई है, इसलिए मुख्यमंत्री जी को इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। बता दें, रामगढ़ की घटना में पुलिस की भूमिका पर सवाल उठाते हुए कहा है कि कानून व्यवस्था पूरी तरह से फेल है। Jharkhand में लुटेरों की सरकार, तुम लूटो हम भी लूटे, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता और राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से राज्य में घटनाएं बढ़ रही है, उससे यही लगता है कि पूरा प्रदेश अराजक स्थिति में पहुंच गया है। उन्होंने रामगढ़ में कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद के विधायक प्रतिनिधि की घटना पर भी प्रतिक्रिया दी है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि रामगढ़ की घटना के बाद जिस तरह से पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद का बयान सामने आया, इससे साफ लग रहा है कि किस तरह से जेल से सेटिंग होती है। लेकिन जब हम लोग यह बात को उठाते हैं तो सरकार कहती है कि विपक्ष सरकार पर आरोप लगा रही है। जैक बोर्ड परीक्षा 14 मार्च से शुरू। Jharkhand बोर्ड की मैट्रिक और इंटरमीडिएट की लिखित परीक्षा 14 मार्च से शुरू होनी है। इससे पूर्व प्रैक्टिकल और आंतरिक मूल्यांकन का कार्य चल रहा है। मैट्रिक व इंटरमीडिएट में सामान्य विषयों के प्रैक्टिकल व इंटरनल सेमेस्टर के साथ साथ वोकेशनल का भी अलग से प्रैक्टिकल व सेमेस्टर होगा। बता दें, सामान्य विषयों का जहां 20 और 30 अंक का प्रैक्टिकल या आंतरिक मूल्यांकन होगा, वहीं वोकेशनल में 50 अंक की प्रायोगिक परीक्षा व आंतरिक मूल्यांकन। Jharkhand में इंसानों पर मंडराया बर्ड फ्लू का खतरा। बोकारो के सरकारी पोल्ट्री फार्म में बर्ड फ्लू से सैकड़ों मुर्गियां की मौत के बाद फार्म के एक किलोमीटर के दायरे में लगभग चार हजार मुर्गियों को चिन्हित कर प्रशासन के द्वारा उसे मारकर सुरक्षित निस्तारण कर दिया गया है।
बावजूद इसके लोगों में भी बर्ड फ्लू के फैलने की संभावना प्रबल है। पक्षियों के माध्यम से लोगों में बर्ड फ्लू के संक्रमण को रोकने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने एहतियातन उपाय शुरू कर दिए हैं। स्वास्थ्य विभाग के संयुक्त सचिव सह एनएचएम Jharkhand के अपर अभियान निदेशक विद्यानंद शर्मा पंकज ने सिविल सर्जन बोकारो को दिशा निर्देश जारी करते हुए एहतियातन उपाय सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। जलसहिया को 48 माह से मानदेय नहीं, धरना तीन मार्च को। Jharkhand राज्य जलसहिया संघ की खूंटी इकाई अपने बकाया मानदेय और प्रोत्साहन राशि के भुगतान की मांग को लेकर तीन मार्च को पेयजल एवं स्वच्छता प्रमंडल के कार्यपालक अभियंता कार्यालय के समक्ष धरना देंगे। यह जानकारी देते हुए संघ की खूंटी जिला मंत्री संध्या देवी ने बताया है कि जिले में 755 जलसहिया हैं, जिन्हें पिछले 48 माह से मानदेय व प्रोत्साहन राशि का भुगतान नहीं किया गया। इससे जलसहिया की माली हालात खराब है और अब जलसहिया को इसके लिए आंदोलन करने की आवश्यकता पड़ रही है। Jharkhand में मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने की मांग। Jharkhand चैम्बर ने सोमवार को राज्य में मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने की मांग की है। गढ़वा में सिविल सर्जन, सदर अस्पताल के उपाधीक्षक एवं जिला कार्यक्रम प्रबंधक के साथ हुई मारपीट के विरोध में आईएमए एवं झांसा की मांगों का समर्थन करते हुए Jharkhand चैम्बर ने यह मांग की है। वहीं घटना के विरोध में सोमवार को आईएमए हॉल में आयोजित डॉक्टर्स की बैठक में चैम्बर महासचिव डॉक्टर अभिषेक रामाधीन शामिल हुए और उनकी मांगों का समर्थन किया है। होली का अवकाश दो दिन और बढ़ाने की मांग। सिविल कोर्ट में होली का अवकाश छः से आठ मार्च तक है। नौ मार्च को कोर्ट खुलेगा। वहीं Jharkhand हाई कोर्ट में होली का अवकाश आठ से बारह मार्च तक का है। इसी का हवाला देकर जिला बार एसोसिएशन ने सिविल कोर्ट में भी होली का अवकाश और दो दिन नौ एवं दस मार्च तक बढ़ाने का अनुरोध सिविल कोर्ट के प्रधान न्यायायुक्त से किया है। बार एसोसिएशन के महासचिव संजय कुमार विद्रोही ने इस संबंध में प्रधान न्यायायुक्त को पत्र लिखा है। पारामेडिकल संस्थान के स्टूडेंट ने दिया धरना। राजकीय पारामेडिकल संस्थान रिम्स के छात्र छात्राओं ने 24 फरवरी को अपनी सात सूत्री मांगों को लेकर चिकित्सा अधीक्षक कार्यालय के समक्ष धरना दिया था। प्रमुख रूप से हॉस्टल के निर्माण को लेकर छात्र आक्रोशित थे। छात्र छात्राओं का कहना था कि रिम्स शासी परिषद की उनचासवीं बैठक के दौरान छात्रावास निर्माण और शिक्षक एवं कर्मियों की आवास निर्माण की स्वीकृति मिली थी, बावजूद इसके अब तक हॉस्टल नहीं बना। ऐसे में हम सभी किराए पर रूम लेकर पढ़ाई व इंटर्नशिप कर रहे हैं, जिस कारण छात्राओं के साथ छेड़छाड़ व छात्रों के साथ छिनताई की घटनाएँ हुई है। इधर सोमवार को एक बार फिर पारामेडिकल छात्रों ने चिकित्सा अधीक्षक कार्यालय के समक्ष धरना दिया है।
राज्यसभा सांसद महुआ मांझी की मां का निधन। राज्यसभा सांसद सह झामुमो नेत्री डॉक्टर महुआ मांझी की मां का सोमवार को निधन हो गया है। उनका निधन Ranchi के ऑर्किड अस्पताल में दोपहर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर हुआ। जानकारी के मुताबिक वह लंबे समय से अस्पताल में भर्ती थी। कांके रोड स्थित पर्ल हाउस स्थित आवास से मंगलवार को सुबह ग्यारह बजे उनकी अंतिम यात्रा निकाली जाएगी। रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थियों को आरक्षण नहीं दिए जाने के मामले में जेएसएससी और जेपीएससी से जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस चंद्रशेखर और जस्टिस रत्नाकर भेगरा की अदालत में जाति प्रमाण पत्र के कारण आरक्षण का लाभ नहीं दिए जाने के खिलाफ दाखिल अपील पर सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने जेपीएससी और JSSC से जवाब मांगा है। अदालत ने पूछा है कि प्रार्थियों ने कितना अंक प्राप्त किए हैं, प्रार्थियों की श्रेणी का कट ऑफ मार्क्स कितना निर्धारित था। मामले में अगली सुनवाई एक मार्च को होगी। बता दें, इस संबंध में डॉक्टर नूतन इंदवार सहित तेईस अन्य की ओर से हाई कोर्ट में अपील दाखिल की गई। याचिका में कहा गया है कि नियुक्ति के लिए जारी विज्ञापन के तहत प्रार्थियों ने आवेदन दिया था, लेकिन आयोग ने इनकी जाति प्रमाण पत्र को नहीं मानते हुए इन्हें सामान्य श्रेणी में शामिल कर लिया। वीरेंद्र राम को Jharkhand सरकार ने किया निलंबित। Jharkhand सरकार ने ग्रामीण विकास विशेष प्रक्षेत्र के मुख्य अभियंता वीरेंद्र कुमार राम को अगले आदेश तक के लिए निलंबित कर दिया है। इस संबंध में सोमवार की रात को आदेश भी जारी कर दिया गया। जल संसाधन विभाग की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि वीरेंद्र कुमार राम को हिरासत में लिए जाने की तारीख 23 फरवरी 2023 से अगले आदेश तक के लिए निलंबित किया जाता है। बता दें, जल संसाधन विभाग की ओर से जारी आदेश में कहा गया है कि ग्रामीण विकास विशेष प्रक्षेत्र के मुख्य अभियंता वीरेंद्र कुमार राम को प्रवर्तन निदेशालय Ranchi ने पीएमएलए की धारा उन्नीस के तहत 23 फरवरी 2023 को हिरासत में लिया है। इसकी सूचना 24 फरवरी को ग्रामीण कार्य विभाग के संयुक्त सचिव को दी गई। आदि महोत्सव में जनजातीय समाज को लेकर बोले मंत्री भूपेंद्र। नई दिल्ली में आयोजित आदि महोत्सव में केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव ने कहा है कि जनजातीय समाज के विकास को लेकर कई प्रयास किए जा रहे हैं। बजट में भी इसके लिए प्रावधान किया गया है। आदि महोत्सव का उद्देश्य ही इनका सशक्तिकरण करना है। इस दौरान श्री यादव ने एग्रो फॉरेस्ट व बायोडायवर्सिटी पर भी अपनी विचार रखे। बता दें, नई दिल्ली के मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम में आयोजित आदि महोत्सव में Jharkhand के भूमिज कलाकारों ने अपने नृत्य का शानदार प्रदर्शन किया है। स्थानीय एवं नियोजन नीति को लेकर Hemant सरकार को घेरेगी भाजपा। Jharkhand विधानसभा का बजट सत्र शुरू हो चुका है। पहले दिन राज्यपाल का अभिभाषण शांतिपूर्ण संपन्न हुआ, लेकिन मंगलवार से सदन के हंगामेदार होने के आसार हैं।
मुख्य विपक्षी दल भारतीय जनता पार्टी के विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने इसके संकेत दे दिए हैं। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि स्थानीय नीति, नियोजन नीति, सत्ता प्रायोजित भ्रष्टाचार, राज्य की बदहाल कानून व्यवस्था पर भाजपा सदन में हेमंत सोरेन सरकार को घेरेगी। बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में ये बातें कही है। इससे पहले प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में Jharkhand भाजपा विधायक दल की बैठक हुई थी। Jharkhand में एक और इंजीनियर रामजुकार के आवास पर ईडी की रेड। धनकुबेर Jharkhand के ग्रामीण विकास विभाग के चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम से ईडी की पूछताछ जारी है। ये फिलहाल ईडी की रिमांड पर हैं। इसी बीच ईडी सोमवार को असिस्टेंट इंजीनियर राम पुकार राम के आवास पर रेड कर रही है। बता दें, Ranchi के लालपुर स्थित पीस रोड द्वारिकेश अपार्टमेंट में छापेमारी की जा रही है। Jharkhand के ग्रामीण विकास विभाग के चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम को अपने शिकंजा में लेने के बाद प्रवर्तन निदेशालय ने असिस्टेंट इंजीनियर राम पुकार राम के यहाँ दबिश दी है। मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के खिलाफ Ranchi में विरोध प्रदर्शन। आम आदमी पार्टी के Ranchi जिला महानगर अध्यक्ष सत्येंद्र सिंह और ग्रामीण जिला अध्यक्ष अशोक उरांव के नेतृत्व में सोमवार को Ranchi के अल्बर्ट एक्का चौक पर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री व शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला फूका गया। आपके नेताओं ने कहा है कि आम आदमी पार्टी की बढ़ती लोकप्रियता से केंद्र सरकार घबरा गई है, इसी वजह से दमनकारी कार्रवाई कर रही है। पार्टी गिरफ्तारी का विरोध करती है। एशियाई लॉन बॉल चैंपियनशिप में भारत को दो रजत व कांस्य। मलेशिया में आयोजित चौदहवीं एशियाई लॉन बॉल चैंपियनशिप में भारतीय खिलाड़ियों ने रविवार को दो रजत और एक कांस्य पदक जीता है। इसमें Jharkhand के तीन पुरुष और दो महिला खिलाड़ी शामिल हैं। महिला टीम ट्रिपल इवेंट में Jharkhand की रूपा रानी तिर्की और दिल्ली की पिंकी की जोड़ी ने रजत पदक जीता। इसके बाद डबल्स में Jharkhand की लवली चौबे और असम की नैनमणि सेकिया ने रजत पदक जीता है। इसके अलावा पुरुष वर्ग के फोर्स इवेंट में Jharkhand के दिनेश कुमार, चंदन कुमार सिंह व सुनील बहादुर, असम के मृदुल शामिल हैं। Jharkhand के सात जिलों में बिजली कटौती का फरमान। दामोदर घाटी निगम की कोडरमा थर्मल पावर की बिजली उत्पादन करने वाले यूनिट में रविवार को अचानक तकनीकी खराबी आई है। इसके कारण Jharkhand के धनबाद जिला सहित कई इलाकों में डीवीसी ने पावर सप्लाई में 50 प्रतिशत से अधिक की कटौती कर दी है। डीवीसी ने इससे संबंधित नोटिस Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड के चेयरमैन सहित धनबाद एरिया बोर्ड को भी जारी किया है। अगले पाँच दिनों तक डीवीसी ने पूरे Jharkhand में 50 प्रतिशत तक बिजली सप्लाई में कमी रखेगी।
नौटंकी बंद वाले इरफान के बयान पर राजनीति गरमाई। बजट सत्र के पहले दिन से ही Jharkhand विधानसभा का माहौल गरमाने लगा है। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने सदन की कार्यवाही शुरू होने से पहले विधानसभा परिसर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए भारतीय जनता पार्टी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी के विधायक नौटंकी और तमाशा करना बंद करें, नहीं तो दोबारा इस तरह की हरकत यहाँ हुई तो इन्हें यहाँ से उठवा कर फेंकवा दिया जाएगा। इरफान अंसारी अपने बड़बोलापन के कारण जाने जाते हैं और उनका यह बयान बजट सत्र शुरू होने के दिन ही आया है। बता दें, इरफान के बयान ने Jharkhand विधानसभा परिषद को राजनीतिक रूप से गरमा दिया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.